नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप सब अपने घरों में बढ़िया होंगे, सेफ्टी प्रिकॉशन का पूरा ध्यान दे रहे होंगे और कोरोना वायरस के टाइम पे कुछ नया सीख रहे होंगे। दोस्तों आज की वीडियो जो है ना, वो वही वीडियो है जिसके लिए आप इंतज़ार कर रहे थे कि यार ये सारे गामा, ये अलंकार और ये सब तो मैं जान गया, ऑक्टेव्स क्या हैं और कैसे ये कीबोर्ड्स का फॉर्मेशन है, कीज़ कैसी हैं, ये सब तो मैं जान गया, फ्रीक्वेंसी है हर एक कीज़ में कुछ ना कुछ, ये सब तो मैं जान गया पियानो कोर्स से। बट यार धुन नहीं बन रही है, है ना, जो नॉर्मल भाषा में कहते हैं यार धुन नहीं बन रही है, यार धुन कैसे बजाएंगे हम, मतलब ये सब तो ठीक है यार, लेकिन धुन अभी यार धुन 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 कर दिया है आपने सबको। तो आज की वीडियो आपके लिए है जिसमें बताऊंगा आपको किसी भी गाने की धुन, किसी भी गाने को, किसी भी गाने के नोट्स, किसी भी गाने के लिरिक्स को कैसे बजाएं काफ़ी अच्छे तरीके से। चलिए वीडियो में चलते हैं और म्यूज़िक को तगड़े तरीके से सीखते हैं बिना किसी रुकावट के। Let's go. तो दोस्तों हम लोग आ गए हैं अपनी कीबोर्ड स्क्रीन पर और हम देखने वाले हैं कैसे मतलब कि किसी भी गाने को हम बहुत आसानी से पियानो पर बजा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे टोन ले ली है स्टैंडर्ड ग्रैंड पियानो, ठीक है, जो भी डिफ़ॉल्ट लगा हुआ होता है स्टार्टिंग में। सो पहले हमें जो मतलब हमारा बेसिक है, पहले मैं बता दूं कि ये सी शार्प स्केल हमारा जो बेसिक होता है कि मतलब कि सी शार्प एक स्केल है। फिर जो आपको मैंने कई स्केल सिखाए, जैसे सी शार्प हो गया, डी शार्प हो गया, काफ़ी ज़्यादा स्केल मैंने आपको बता दिए हैं और काफ़ी ज़्यादा आप अपने सीख भी रहे हैं। सो इसके बाद हमें कैसे किसी गाने को निकालना है, जैसे कि मान लीजिए अभी मैं यहाँ पे एग्जांपल एक गाना ले रहा हूँ, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। हाँ, ये एक गाना है जो कि काफ़ी बहुत ही बेहतरीन गज़ल है, बेसिक लेवल वालों के लिए बहुत तगड़ी गज़ल है, ठीक है। तो कैसे अगर मैं देखूँ तो ये कैसे गाना बजेगा, तो इसके लिए पहले मुझे हमिंग करनी पड़ेगी, जो बहुत ज़्यादा मेन होता है, क्योंकि मैं खुद पर्सनली कोई पियानो नोट्स, कोई पियानो ट्यूटोरियल्स या फिर कोई पियानो के जो होते हैं ना गूगल पर मिल जाते हैं नोट्स, वो वाले नहीं यूज़ करता। मैं नॉर्मल ऐसे ही एक साइड में अपने किसी दूसरे डिवाइस में गाने बजा लेता हूँ और फिर उसके बाद पियानो पर उसको बजाने का खुद से ट्राई करता हूँ, ठीक है। तो अब जैसे कि यहाँ पर जैसे कि मैं आपको बता दूँ, पहले हमिंग करना है हमें, जैसे मैंने बताया, तो हमिंग कैसे करेंगे, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो, ठीक है। ये गाना है, मैं काफ़ी अच्छा नहीं गा पाता, ठीक है। ये गाना है, इसकी हमिंग करना है, इसकी लिरिक्स हम नहीं निकालते कि हाँ होठों ऐसे बजेगा, होठों छू लूँ, होठों छू लूँ, इन सब की जो मेलोडी होती है, मतलब एक शब्द के पीछे छिपी मेलोडी है, हमें उसको ग्रैब करना होता है, ना कि उस शब्द को। जैसे कि ये ऐसा कुछ, हमें इसकी मेलोडी को ग्रैब करना है, ना कि होठों, होठों कहाँ से बजेगा, होठों कहाँ। जो लोग ये सोचते हैं कि भाई होठों शब्द कहाँ से बजेगा, छूलूं कहाँ से बजेगा, तो शब्द कहीं नहीं बजेंगे यार, सिर्फ मेलोडी बजेगी, ठीक है। होठों से छू लो तू मेरा गीत अमर कर दो। चलिए इसको हमिंग करते हैं और समझते हैं।
ठीक है, चलिए देखिए एक एक आपको दबा के खुद ना खुद चेक करना पड़ेगा एक एक कि कौन सा स्वर कहाँ पे बैठ रहा है। जैसे आपके सामने हमिंग कर रहा हूँ, आपके सामने निकालूंगा, देखिएगा। ठीक है, देखिए इतना हमिंग करने से आ गया। ठीक है, ठीक है। अब आपने देखा कि कैसे भाई ये तो अभी 2 से 3 मिनट ही हुए इसको हमिंग करते और इसने निकाल दिया, बट मैं हमिंग कर रहा हूँ तो नहीं निकल रहा है। आप ये भी सोच सकते हैं क्योंकि ऐसा होता है। ये इसका बस 2 कारण है यार। पहला कि मैं काफ़ी दिनों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ और दूसरा कि प्रैक्टिस कर रहा हूँ, बस यही 2 कारण होते हैं। मैंने आपको बताया everything is possible when you do the PRACTICE practice. ठीक है, चलिए हमिंग करते हैं। सॉरी, ठीक है, ये गाना हो गया, एक हमिंग से निकल गया। ठीक है, अब मैं इसको कहीं से बजा दूँ, मुझको एक आइडिया हो गया है क्या स्केल लगना है, तो मैं देखा मैंने सी शार्प से और सी से दोनों से हमिंग से कि हमिंग जितना आप करेंगे, आपको किसी गाने का स्केल निकालना है बस हमिंग कर रहे हैं। जैसे कि पानी दीजिए गल कर दे, अब इसकी हमिंग ये हाई स्केल है, तो अब ऐसे हमिंग करके निकाल सकते हैं, क्योंकि जो भी है ना इन 12 सुरों में ही है, इन 12 सुरों के बाहर तो कुछ है नहीं। जैसे कि आपको <laughs> अब इसमें क्या ही एग्जांपल दूं कि इस 12 सुर के बाहर कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है इस बाहर। तो कोई भी गाना है दुनिया का, कौन सा गाना ऐसा है जो इन 12 सुर में नहीं बज सकता, 13वें सुर पे बज रहा है, ऐसा कोई गाना ही नहीं, क्योंकि 13वां सुर ही नहीं है तो 13वें सुर का गाना ही नहीं है। ओके डन, हमिंग से। अब दूसरा गाना हम लेंगे, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर गाना कोई भी ले लेते हैं, जैसे कि यार मेरा तितलियाँ वर्गा। थोड़ा नया ले लेता हूँ क्योंकि भाई न्यू यूथ देख रहा है तो उसके लिए ना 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 ना, बहुत पुराना गाना। हमिंग करने के लिए अगर आपको पियानो पर ना समझ में हमिंग तो आप आ सकते हैं, सॉरी फ्लूट जैसा, या फिर मैं तो आपको लोग के लिए ले ले रहा हूँ स्ट्रिंग्स।
ठीक है, तो तितलियां वर्गा कैसा है कि अभी भी देखिए उतना परफेक्ट नहीं बज रहा कि ठीक है। तो ऐसे कोई भी गाना आप हमिंग करके और उसके बाद उस पर हमिंग करके हल्का हल्का आप बना सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही यही एक सिंपल सा प्रोसेस है किसी भी गाने को निकालने का। पहले ऑक्टेव फाइंड आउट कर लीजिए किस ऑक्टेव से स्टार्टेड है, जैसे कि टंग डंग डंग डिंग डंग डिंग डंग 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 डंग, तो कैसा है वो, ठीक है। तो आप ध्यान दें कि वो इस मतलब थोड़ा मोटे आवाज़ से पतले पे जा रहा है, तो ऑक्टेव पहले फाइंड आउट कर लें। फिर अगर आपको कंफर्टेबिलिटी हो रही है तो आप स्केल्स फाइंड आउट कर लें। उसके बाद आप गाने के ऊपर जाएं। उसके बाद गाने के बाद आप फाइंड आउट करने के बाद गाने को आप उसकी कॉर्ड्स को फाइंड आउट कर लें, जैसे कि तो मेरा एक लेक्चर अभी आने वाला है जिसमें मैं बता दूंगा फैमिली कॉर्ड कौन कौन सी होती हैं और ये फैमिली कॉर्ड का लफड़ा क्या है, ठीक है, जिससे आपको कॉर्ड पहचानने में और ज़्यादा आसानी होगी। So stay tuned with the music course, keep learning, keep rising. चलिए मिलता हूँ किसी और वीडियो में किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार।